हेलो टेटर्स, गुड मॉर्निंग, स्वागत आपका इस बीक की बीकली फोरकास्ट वीडियो में दोस्तों इस बीक में gold क्या setup बना रहा है, इस बीक में किस direction का momentum आ सकता है, किस label को इस बीक में हम support and resistance मार कर सकते हैं, किस label को respect कर सकते हैं, कैसे identify करना है, आई इस वीडियो में detail में समझते हैं, तो सबसे पहले हम Delhi time frame में analyze करेंगे तेडस, इसके बाद 4 hours के time frame में देखेंगे, क अभी किस तरीके से trade कर सकता है तो previous time जैसे कि टेटरस हम देख पा रहे हैं market बहुत अच्छा एक heavy uptrend में है market higher high higher low higher high यहां पे लगा रहा है द्यान से अगर हम देखेंगे तो previous high को market ने break out किया है again यहां से rejection आए दोस्तों यह previous low है न देखेंगे आप तो market ने break नहीं किया है ठ market एक silent higher high लगाने में काफी ज्यादा interested है again देखो previous जो low था ना फिर से market ने break out नहीं किया है ठीके फिर से market यहां पे trade कर रहा है तो अभी market एक silent higher high लगा रहा है market का एक uptrend यहां पे दिखाई दे रहा है daily time frame में तो बात करते हैं अभी market में setup क्या बन रहा है तो दोस्तों यहा फर्स्ट, सेकंड शुंगलो, थाट शुंगलो को add करूंगा यह और इसको channel में हम यहां पे मार कर लेंगे यह मैंने एक parallel channel मार कर लिया थोड़ा मुझे adjust करना होगा तो अच्छे से यह channel बन जाएगा ध्यान से देखिए यह कितना अच्छा channel यहां पे बनता हुग आपको न rejection आया कहां तक parallel channel का support line फिर से मार्केट ने अच्छा बुलिशनी शो किया और parallel channel को जो एक resistance line है यही से देखो rejection आया कहां तक parallel channel का middle line तर यह middle line का एक support zone है support area है तो यहां पी हमें क्या दिखाए देरा डेली टाइम फिरम में एक काफी अच्छा parallel channel बना हुआ है price channel को काफी अच support ले रही है जैसे कि हम देख पा रहे है ठीक है तो यहां पर simple सा एक channel हमने मार किया इसके बाद यहां हमें एक support zone भी मार करना होगा टेडस यह काफी अच्छा से एक support area है पूरा zone है यह support का parallel channel का middle area भी है तो यह support zone हमने मार किया अब देखिएगा यहां से market ने rejection किया support line पे आ probability क्या है probability है कि market यहां से again resistance के आसपास हमें देखने को मिले ठीक है यहां पे इसके अलाबा और क्या setup बन रहा है वो भी यहां पे मैं अभी आपको दिखाऊंगा 4 hours के time frame में जोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे चोटी सी request है वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है वीडियो से आपको थोड़ा भी कुछ knowledge मिलता है थोड़ा भी कुछ सीखने को मिलता है तो प्लीज यार वीडियो को like जरू करिएगा चैनल पे अगर आप नए हो और आप भी इस तरह है एक simple सा analyze करना सीखना चाहते हो तो चैनल को जरूर subscribe कर लो साथ में bell icon को hit कर ताकि ऐसे ही knowledgeable वीडियो की notification आपको आगे भी मिलती रहे हैं तो यहाँ पे हमने देखा Delhi time frame में काफी शांदार सा एक parallel channel बना रही है market और parallel channel का middle line है middle area इस line का support लेने के बाद bullishness यहाँ पे शोग कर रही है अब चलते हैं टेटर्स यहाँ से 4 hours के time frame में देखते हैं क्या setup देखेगा यहाँ से एक label है यह resistance का जो की previous time काफी अच्छा market ने resistance लिया है यह area हमने क्यों market देखो अगर parallel channel को हम थोड़ा side में करेंगे तो आप बहुत अच्छे से देख पाएंगे price ने इस label को resistance लिया है फिर से देखो support लिया है resistance लिया है again support लेने के बाद यहाँ से price एक bullish बुलिशनी शो कर रही है यहाँ हमें क्या नजर आ रहा है market एक range बना रही है और अर्स के time frame में price एक range बना रही है range के अंदर trade कर रही है देखो यहाँ पर support ले रहा है resistance ले रहा है support ले ठीक है फिलहाल में अगर हम देखेंगे यहाँ से तो double top जैसा market ने बना रहा है ठीक है लेकिन double top का जो निकलाइन है support है फिर से support लेने के बार market bullish ने शो करें तो यहाँ पर एक range जैसा बन सकता है ठीक है support resistance यह बहुत अच्छा सा एक resistance एरिया है और यह बहुत अच्छा सा एक support zone है तो अभी जैसे ही market is range का breakout करती है तो फिर एक अच्छा सा हमें move देखने को मिल सक जैसा कि आपने भी देखा होगा जब भी price एक range में trade करती है multiple time range का resistance लेती है support लेती है resistance support जैसे जितना market उस range के अंदर trade करती है और इसके बाद जैसे ही range का कोई breakout होता है या फिर breakdown होता है तो फिर एक अच्छा move हमें देखने को मिलता है तो ऐसे ही यहाँ पे भी यह top पर एक range बना रही है market थोड़ा time spend कर रही है तो जैसे ही इस range का traders breakout अगर करती है market तो फिर हमें एक up move यहाँ देखने को मिल सकता है ठीक है काफी अच्छा सा यह एक level है resistance का क्या level है चेक कर लेंगे 2482.73 and 2461.31 का यह resistance है और यह support zone जो हमने मार किया है level थोड़ा बड़ा है यह support का area 2390.72 and 2351.48 का यह support zone है support area जैसा हमें दिखाई दे रहा है तो इस तरीके से traders इस week में gold में एक simple सा setup बनता हुआ दिखाई दे रहा है यहाँ पर price एक range बना रही है जैसे कि आपने देखा और इसके साथ में हमें एक काफी अच्छा channel भी बनता हुआ नजरा रहा है जो कि आपको daily time frame में देखने को मिलेगा अब proper यहाँ पर देखो market एक level में trade कर रहा है बहुत अच्छा एक bullish pattern यहाँ पर बन रहा है तो इस pattern का जैसे ही breakout करती है traders तो फिर से एक नया high लगाता हुआ gold हमें देखने को मिल सकता है काफी अच्छा एक upside का momentum देखने को मिल सकता है अब upside का momentum कहा तक market लगा सकती है तो इसके लिए traders previous high कोई हमें नजर नहीं आ रहा है तो यहाँ पर एक round number जो है इसके हिसाब से हम निकालें तो एक यहाँ पर देखेंगे आप level 2560.00 and second जो level है 2520 का यह psychological number है तो इसके हिसाब से यहाँ फिरस्ट यह resistance हो सकता है and second assistance 2560 के आसपास हो सकता है इस level के आसपास gold एक high लगा सकती है उमीद करता हूँ टेटरस आपको भी थोड़ा idea मिला होगा इस week में क्या setup बन रहा है और किसे हम analyze कर सकते हैं इस वीडियो से अब गार आपको थोड़ा भी कुछ knowledge मिला थोड़ा कुछ learning को मिला प्लीज लाइक ज़रू करिएगा वीडियो को चैनल पर नहीं हो तो आप subscribe कर लिजेगा ताकि ऐसे ही knowledgeable वीडियो की notification आपको आगे भी मिलती रहे तो मिलते हैं टेटरस पर येको और नहीं ऐसे ही iCore analysis वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार